नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त pradeepkumarbangde। आपके इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। दोस्तों, आपकी फरमाइश में आज मैं आपको बताऊंगा खस की खेती के बारे में। हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोगों का मेल आया है, आया हुआ है मुझे, और मेल करने के आ, के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। तो दोस्तों, खस के बारे में जो है हर कोई जानना चाहता है, खस की खेती करना चाहता है, क्योंकि खस की खेती में बहुत फ़ायदा है दोस्तों। खस में जो है आप खस से आप जो है परफ्यूम, बहुत सारी चीज़ें बनती है दोस्तों, जो बहुत बाज़ार में जो है वो जो है इसका जो तेल जो होता है, खस का तेल, वो जो है बीस हज़ार रुपये किलो के हिसाब से बिकता है। तो इसकी खस बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो बिकती है जो बहुत कीमती होती है। आइए मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि खस की खेती जो है उसको करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहले है भूमि संरक्षण। हाँ दोस्तों, खस का जो है जो है भूमि परीक्ष-, भूमि परीक्षण आगे मैं आपको बताऊंगा। पहले तो ये बता देता हूँ, ये दो प्रकार की जातियाँ होती है इसकी। पहली होती है जंगली जाति, जो उत्तर भारत में होती है तथा इसमें नियमित पुष्प एवं बीज पान होता है तथा ये नियंत्रण न करने पर खरपतवार के रूप में फैल जाती है। दूसरा है देसी या आंतरिक जाति, ये जो होती है ये दक्षिण भारत में होती है तथा इसमें पुष्पन वह बीजान नहीं होता। यह मुख्य मृदा अपरदन रोकने के काम आती है। खस की खेती, हाँ दोस्तों, ये हर प्रकार की मिट्टी में पैदा होती है। फिर भी अगर आप चाहें, अगर खस की खेती करना चाहते हैं तो नज़दीक के कृषि संस्थान में जाकर भूमि परीक्षण अवश्य करा ले और उन्हें बताया कि खस की खेती करना चाहता हूँ, तो अगर कुछ कमी होगी तो वो बता देंगे क्या डालना है क्या नहीं डालना है। तो आइए दोस्तों, जो ये खस है वो खस की खेती जो हर प्रकार की मिट्टी में पैदा हो जाती है। ये घास 100 से 200 सेंटीमीटर जो है वार्षिक वर्षा एवं 21 डिग्री सेंटीग्रेड से 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक वाले क्षेत्रों में प्रचुर मात्रा में पैदा होती है। इनकी जड़ विशेष महत्व की होती है। इसकी खेती हेतु वर्षा होने पर ज़मीन को साफ करने के बाद गहरी जुताई की जाती है तथा तत्पश्चात घास के पुंजों से प्ररोही को अलग करके कंदों को बिना तोड़े 15 से 20 सेंटीमीटर ऊंची व 50 से 60 सेंटीमीटर चौड़ी क्यारियों में 30 से 50 सेंटीमीटर का अंतर रखें और फिर बुआई करें। दोस्तों, रोपण मई से अगस्त में करना लाभकारी होगा। इस समय अच्छी से जो है जो है रोपण कर सकते हैं आप दोस्तों। रोपण के बाद आपको जो है निराई करके पौधों पर मिट्टी अच्छी तरह दबा कर समतल कर देना चाहिए। हाँ दोस्तों, उसको समतल ज़रूर करें मिट्टी को। ये जो है एक हेक्टेयर में जो एक दशमलव पाँच शून्य से दो दशमलव दो पाँच लाख प्ररोही की आवश्यकता होती है। हाँ दोस्तों, दोबारा लगाने के लिए इतनी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। रोपण के करीब एक माह बाद कूड़ा करकट, राख एवं कंपोस्ट की खाद देना जड़ों की उपज बढ़ती है। तो हाँ दोस्तों, आपको इसमें क्या डालना है? कूड़ा करकट डाल दीजिए, राख डालिए, कंपोस्ट डाल दीजिए, इससे उपज बढ़ेगी। खस में वर्षा ऋतु में फ्यूजेरियम एवं अन्य कवक आक्रमण करते हैं, जिन्हें ताम्रयुक्त कवकनाशी का शून्य दशमलव तीन प्रतिशत घोल के छिड़काव कर दूर कर सकते हैं आप। खस की फ़सल होलोट्राइक्रिया सेरोटा के लार्वों से भी प्रभावित हो सकती है दोस्तों तो इस बीमारी का ज़रूर ध्यान रखें। ऐसी कोई बीमारी नज़र आए तो नज़दीकी कृषि संस्थान पर जाकर जो है दवाई वहाँ से मुहैया करा लें और फिर इनका छिड़काव करें। इसकी जान, इसकी जो है जा, जानवरों द्वारा चराई से सुरक्षा भी ज़रूरी है। हाँ दोस्तों, अगर इस तरह से अगर आपको लग रहा है तो जानवरों को ला के वहाँ पे छोड़ दें और वो जो इसको खाएँगे तो इस धीरे धीरे जो है जानवरों के मुँह में एक ऐसी चीज़ होती है जो और प्रकार के कीड़ों को मारने की क्षमता रखती है तो जानवरों को खिला दें, बहुत फ़ायदा होगा। दोस्तों, खस की उपज, इसकी कटाई 10 से 12 माह की आयु में विभिन्न वस्तुओं के निर्माण हेतु तथा 15 से 18 महीने बाद जड़ों से तेल निकालने हेतु किया जाता है। साधारणतः फ़सल की कटाई वर्षा के शुष्क महीनों में की जाती है, क्योंकि इस समय तेल की मात्रा एवं गुणवत्ता सर्वाधिक होती है दोस्तों। फ़सल लेते हेतु पौधे को 10 से 15 सेंटीमीटर की ऊंचाई तक काटकर फिर गुच्छे से जड़ एकत्रित करना चाहिए। पहले, सबसे पहले दोस्तों ऊपर से 10 से 15 सेंटीमीटर की ऊंचाई तक काट लें, फिर गुच्छों को जो है के जड़ों को एकत्रित कर लें, जिन्हें लैक्टोज पर पीट कर चाकू से जड़ अलग कर ले। प्रति हेक्टेयर औसतन जो है आपको जो है 400 से 600 किलोग्राम ताजी जड़ प्राप्त हो जाएगी। हाँ दोस्तों 400 से 600 किलोग्राम।
तो खस का तेल इसकी जड़ों में सुगंध होता है तथा इससे तेल निकाला जाता है। दोस्तों, खस का तेल इत्र उद्योग का प्रमुख कच्चा पदार्थ है। हाँ दोस्तों, आप तो जानते ही हैं, आज बाज़ार में आप इत्र लेने जाओ तो कितने महँगे मिलते हैं और इतने महँगे मिलते हैं और होते बहुत कम है और उसमें भी बहुत सारी चीज़ें मिली होती है। तो ये जो है खस का तेल जो है यह इत्र के लिए बहुत ही जो है महत्वपूर्ण है। उसकी सुगंधित प्रसाधन सामग्री एवं साबुन की को सुगंध बनाने में भी इसका जो है बहुत बड़ा योगदान है। तो सोचिए दोस्तों, हमारी जो रोज़मर्रा की जीवन है जिसमें शैम्पू हो गया, साबुन हो गया, आपका जो है इत्र हो गया, इन सब में इसकी सुगंध की ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए कितना महँगा है इसका इत्र तेल। तो इसकी खेती करें और पैसा ही पैसा कमाएँ। इसे जो है शोधनकारी और शीतल माना जाता है तथा आमवात, कटी वेदना व मोच में इसकी मालिश करने से राहत मिलती है। दोस्तों, इसका जो तेल होता है, देखिए इससे अगर आपको मोच आ गई है या कटी वेदना है या आम वात है, जो वात होता है ना वो है अगर आपको, तो ये जो खस का तेल होता है उससे मालिश करें, आपको ये सारी बीमारियाँ जो हैं उससे भी आपको राहत मिलेगी। दोस्तों, बहुत सारे छोटे बच्चों को जो है गांव साइड में जो है इनको खिलाया जाता है। क्यों खिलाया जाता है? कृमिनाशक के रूप में प्रयोग किया जाता है। अगर पेट में कीड़ा हो गया है तो उसको ख़त्म करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, छोटे बच्चों को खिलाया जाता है। इसकी सुखाई हुई जड़ लीलन व कपड़ों में सुगंधित हेतु प्रयोग में आती है। प्राचीन काल से ही इसके जड़ जो है चीके, चटाइयाँ, हाथ पंखा, टोकरियाँ, मकानों की टट्टी टट्टियाँ आदि में प्रयोग किया जाता है। इसकी हर पत्तियाँ पशु एवं पेड़ भेड़ आदि खाते हैं। दोस्तों, इसकी जो खास की जो टट्टी होती है उसका इस्तेमाल हम सभी जानते कहाँ होता है, कूलर में। हाँ दोस्तों, आज के युग में जो कूलर होता है वो जो लोग जो है एसी अफोर्ड नहीं कर पाते हैं वो कूलर अपने घर में रखते हैं गर्मियों के दिन में। तो ये जो उसमें जो जड़ लगी होती है उसे खस की टट्टी बोलते हैं। तो दोस्तों वो जो है वो यही है। और देखिए दोस्तों कितने फ़ायदेमंद तेल निकाल लीजिए, फिर इसमें जो है इसका भी प्रयोग कर लीजिए। और बाज़ार में आप जब खस की टट्टी खरीदने जाएंगे तो आपको बहुत महंगी मिलेगी। सो सोच लीजिए आपको कितने कमाने वाली खेती है। ज़रूर इसकी खेती कीजिए और पैसा कमाइए।
खस घास भूमि संरक्षण हेतु श्रेष्ठ व उपयुक्त तथा अनावृष्ट बाढ़ आदि से प्रभावित नहीं होता है। इसको पानी या पोषक की विशेष आवश्यकता नहीं होती है दोस्तों, तथा इसका पौधा काफ़ी बड़ा होता है। इसकी मूल परत पर गुच्छे करीब एक मीटर तक चौड़े हो जाते हैं तथा ये आसानी से नहीं उखड़ता है। इसका तेल आधुनिक युग में मक्खियों, तिलचट्टों को भगाने में तथा कीट प्रतिकर्षा में एक महत्वपूर्ण संगठन के रूप में हो सकता है। आज हम विकासशील देशों के लिए भूमि अपरदन एवं दीर्घकालीन प्राकृतिक एवं आर्थिक समस्या है। खस घास उपयुक्त हो सकती है, साथ ही इसकी खेती से आर्थिक लाभ भी अर्जित कर सकते हैं दोस्तों। बहुत कमाई की खेती ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त Pradeep Kumar Bangde को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।